राधे राधे एवरीवन। अधिक मास जिसे हम पुरुषोत्तम मास कहते हैं बहुत ही विशेष होता है, जो कि तीन वर्ष में आता है और ये सावन के साथ आना बहुत ही दुर्लभ होता है, जो कि करीब करीब 19 वर्ष बाद ये सावन के साथ संयोग करके आ रहा है, यानी कि सावन का अधिक मास है। तो इस मास में सात तिथियां ऐसी होती हैं जिसमें हमें विशेष रूप से दीपदान करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि वो कौन सी तिथियाँ हैं जो कि पूज्य गुरुदेव जी द्वारा बताई गई हैं कि सावन का जो अधिक मास होता है, ये जो उपाय है, ये जो दीपदान है, ये सिर्फ और सिर्फ इस सावन के अधिक मास में ही किया जाता है, अन्य अधिक मास में नहीं किया जाता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है और किस प्रकार से दीपदान करना है। और यदि आप इन सात तिथियों में जप तप ध्यान आदि करते हैं तो पूरे पुरुषोत्तम मास अधिक मास की पूजा का फल हमें प्राप्त होता है। तो ये सात तिथियां हैं, ये बहुत ही विशेष मानी गई हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस प्रकार से हम इन सात तिथियों में, जो कि हमारे शास्त्रों में वर्णित हैं, किस प्रकार से हम दीपदान करें। तो इसमें हमें क्या करना है, आप चाहें तो देखिए मिट्टी के दिए ले सकते हैं, आटे के भी दिए आप बना सकते हैं। बस हमें ध्यान ये रखना है, घी का हमें दिया बनाना है। गाय का घी मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो जो भी घी आपके पास हो, देसी घी, उसके हमें पांच दिए बनाने हैं और उसमें लंबी बाती हमें लगानी है। लंबी बाती जो होती है वो बहुत ही विशेष होती है। इससे क्या होता है, हमारे वंश की वृद्धि होती है, लक्ष्मी में भी वृद्धि होती है, घर में सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। क्योंकि देखिए पितरों के नाम का जो दिया होता है वो भी लंबी बाती का लगाया जाता है, देवी का दिया भी लंबी बाती का लगाना चाहिए, नवरात्रों का जो दिया होता है वो भी हमें लंबी बाती का ही लगाना चाहिए। तो इसमें हमें लंबी बाती का दिया बनाना है, पांच दिए हमें बनाने हैं और इन्हें जो अधिक सावन मास है इसमें सात तिथियों में, सात तिथियों में है। पहली जो तिथि है वो है पंचमी तिथि, दूसरी तिथि होती है अष्टमी तिथि, तीसरी एकादशी, चौथी प्रदोष और पांचवी शिवरात्रि, छठी अमावस्या और सातवीं पूर्णिमा। तो ये सात तिथियां बहुत ही विशेष होती हैं अधिक सावन के अधिक मास की। तो इसमें हमें पांच दिए लगाने हैं। और देखिए एक महीने में, एक अधिक मास में दो दो बार ये तिथियां पड़ेंगी तो हमें एक बार ही करना है। मान लीजिए कोई तिथि हमारी छूट गई किसी भी कारण से, जैसे कि पंचमी तिथि निकल चुकी है, आगे आने वाली पंचमी में आप इसको कर सकते हैं, आने वाली अष्टमी में कर सकते हैं। और जैसे कि कल एकादशी है तो कल भी आप इसे कर सकते हैं। तो इन सातों तिथियों में हमें पांच दिए लगाने हैं और दो दो बारी ये सारी तिथियां महीने में पड़ती हैं, तो आप किसी को भी, किसी एक को भी आप इस दीपदान को कर सकते हैं। पांच दिए करने, तैयार करने के बाद में ये हमें घर के बाहर प्रज्वलित करने हैं। अंदर की तरफ मुख रखना है बाती का और दिए के नीचे कुछ ना कुछ आसन ज़रूर देना है। चाहे तो आप अक्षत का आसन दे लें, जैसे कि कल एकादशी है तो तिली का आप आसन दें, और नहीं तो पुष्प का भी आसन दे सकते हैं। तो घर के बाहर प्रज्वलित करें। घर के बाहर नहीं प्रज्वलित कर सकते हैं तो जो भी आपका पूजा स्थल है, मंदिर है, उसमें आप पांच दिए अवश्य रूप से जला दें। इसके अलावा ये जो दीपदान है आप कर सकते हैं, तुलसी के पास में कर सकते हैं, शिवालय में कर सकते हैं, घर के मंदिर में इस दीपदान को कर सकते हैं और इसी के साथ में बेल वृक्ष के नीचे भी इस दीपदान को आप कर सकते हैं और साथ में पीपल के नीचे भी आप इस दीपदान को कर सकते हैं। तो ये पांच दिए पांच जगह भी प्रज्वलित कर सकते हैं। बाहर कहीं नहीं जा सकते हैं तो आप अपने घर के पूजा स्थल में ही इन दियों को प्रज्वलित कर दें। बहुत ही विशेष उपाय है। माना जाता है कि अधिक सावन मास में यदि इस प्रकार से दीपदान किया जाता है तो हमारे घर में सभी प्रकार की सुख समृद्धि आती है, रोग शोक का नाश होता है और व्यक्ति का यदि कहीं पर भी किसी भी प्रकार का कोई भी काम अटका हुआ है, कोई भी धन संबंधी समस्याएं आ रही हैं, वो सब दूर हो जाती हैं। पूज्य गुरुदेव ने अपनी कथा में इसका वर्णन बहुत ही विस्तृत रूप से किया है। तो आने वाली ये जो हमारी तिथियां हैं इनमें हमें इस तरीके से दीपदान अवश्य करना चाहिए। बहुत ही विशेष तिथि है क्योंकि सावन अधिक मास पड़ना बहुत ही दुर्लभ संयोग होता है और ये जो पांच पांच दीपकों का जो ये दान किया जाता है इन सात तिथियों पर, वो सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ सावन के अधिक मास में ही किया जाता है। आप इन सात तिथियों पे जो भी छूट गई है कोई बात नहीं, आने वाली तिथियों में आप इस तरीके से आप पांच दीपकों को अवश्य रूप से प्रज्वलित करें। देखिएगा घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं रहती है, रोग शोक सभी समाप्त हो जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय आप अवश्य लिखें। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।